नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Iqra science classes में। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे हमारे शरीर में पाई जाने वाली एक बहुत ही महत्वपूर्ण संरचना spleen के बारे में। Spleen जिसको प्लीहा या तिल्ली भी कहा जाता है। spleen kya hota h, spleen हमारे शरीर में कहाँ पाया जाता है, इसकी संरचना कैसी होती है और इसके मुख्य कार्य क्या हैं, इन सभी सवालों के जवाब जो है वो आज की क्लास के माध्यम से हम जानेंगे। तो आज का अपना टॉपिक है spleen, प्लीहा। प्लीहा या spleen भी कहा जाता है जिसको, ठीक है, या जिसको तिल्ली भी कहा जाता है, तिल्ली। सबसे पहली बात अगर हम करें कि spleen क्या है, तो spleen जो है वो हमारे शरीर के अंदर पाया जाने वाला एक lymphoid organ है, एक लसीका अंगक है। lymphoid organ क्या होते हैं? lymphoid organ लसीका अंग उन अंगों को कहते हैं जिनके अंदर लिम्फोसाइट्स पाए जाते हैं, जिनके अंदर लसीका कोशिकाएं पाई जाती है। लिम्फोसाइट्स जो है इनकी विस्तृत चर्चा हम जब ब्लड पढ़ेंगे तब करेंगे, लेकिन फिलहाल इतना जानना जरूरी है कि लिम्फोसाइट्स जो है वो हमारे शरीर में पाई जाने वाली एक डब्ल्यूबीसी होती है। डब्ल्यूबीसी जो है वो हमारे शरीर के अंदर जो शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र है उसका निर्माण करती है, यानी बाह्य रोगाणु जो है उनसे सुरक्षा करने का कार्य जो है वो डब्ल्यूबीसी का होता है। डब्ल्यूबीसी के अंदर सामान्यतया प्रतिरक्षा करने वाली कोशिकाएं जिनको हम प्रतिरक्षी कोशिकाएं कहते हैं वो मुख्य रूप से लिम्फोसाइट्स होती है, लसीका कोशिकाएं होती है। ठीक है, तो lymphoid organ वो ऑर्गन होते हैं जिनके अंदर सामान्यतया लिम्फोसाइट्स पाए जाते हैं। दो प्रकार के होते हैं lymphoid organ, लसिका अंगक जो है वो दो प्रकार के होते हैं। पहले प्रकार के जिनको प्राथमिक लसिका अंग कहते हैं। प्राथमिक लसिका अंग उन अंगों को कहा जाता है जिनके अंदर लिम्फोसाइट्स बनती है, लसिका कोशिकाएं जिनके अंदर बनती है या उनके अंदर मेच्योर होती है। ठीक है, बनने के साथ साथ जो है उनके अंदर मेच्योर भी होती है, उन अंगों को हम क्या कहते हैं? प्राइमरी lymphoid organ यानी प्राथमिक लसिका अंगक। ठीक है, प्राइमरी lymphoid organ के अंदर आता है हमारा बोन मेरो। ठीक है, अस्थि मज्जा जो है उसके अंदर सामान्यतः लिम्फोसाइट्स बनते हैं और मेच्योर भी होते हैं। इसी प्रकार हमारी थाइमस ग्रंथि जो है इसको जनरली सेंट्रल लिम्फोसाइट ऑर्गन भी या सेंट्रल lymphoid organ भी कहा जाता है, केंद्रीय लसिका अंगक कहा जाता है। ठीक है, तो ये होते हैं primary lymphoid organ. Secondary lymphoid organ, द्वितीयक लसिका अंगक वो होते हैं जिनके अंदर प्राइमरी lymphoid organ से बनी हुई लिम्फोसाइट्स जो है वो ब्लड सर्कुलेशन के द्वारा स्टेबल होती है। यानी कहने का मतलब है कि प्राथमिक लसिका अंगक जो है उन्होंने जो लसिका कोशिकाएं बनाई है, जो लिम्फोसाइट्स बनाई है, उन लिम्फोसाइट्स को ब्लड जो है उसके जरिए से स्टेबल किया जाता है, ब्लड के जरिए जो है वो स्थापित किया जाता है जिन लसिका अंगकों में, उनको हम कहते हैं द्वितीयक लसिका अंगक। ठीक है, वहां पे फिर वो अपना काम करती है। जो ट्रेनिंग उनको प्राथमिक लसिका अंगों से मिलती है वो उस ट्रेनिंग का इस्तेमाल वो द्वितीयक लसिका अंगकों में करती है। ठीक है, तो सेकेंडरी लसिका अंगक या जिनको हम सेकेंडरी lymphoid organ, द्वितीयक लसिका अंगक जो है उसके एग्जाम्पल्स में आता है, जैसे spleen, प्लीहा जो है वो एक सेकेंडरी lymphoid organ है, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें तो हमारे गले के अंदर पाए जाने वाले टॉन्सिल्स है, एडिनोइड है, पेयर पैचेज हैं, ये सारे के सारे जो है सामान्यतया सेकेंडरी lymphoid organ होते हैं, द्वितीयक लसिका अंगक होते हैं। तो ये ध्यान रखना है लसिका अंगक क्या होता है, ठीक है, और लसिका अंगकों के एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो प्लीहा क्या है, सबसे पहली बात प्लीहा क्या है, तो प्लीहा जो है ये हमारे शरीर में पाया जाने वाला एक लसिका अंग है, लसिका अंग, ठीक है, lymphoid organ, lymphoid organ है, ठीक है। lymphoid organ के अंदर भी जितने भी लसिका अंग हैं, ठीक है, उन सब लसिका अंगकों के अंदर सबसे बड़ा lymphoid organ, सबसे बड़ा लसिका अंग जो है वो प्लीहा होता है। ध्यान रखना, largest lymphoid, largest lymphoid organ, lymphoid organ, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आता है कि प्लीहा जो है वो हमारे शरीर में पाया कहां जाता है। तो प्लीहा जो है ये हमारे शरीर के अंदर उदर गुहा में पाया जाता है। उदर गुहा के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। उदर गुहा जो है इसके बारे में पीछे हमने पढ़ा है कि जैसे मान लो ये उदर गुहा है तो उदर गुहा की ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, ठीक है। तो ये अपर राइट क्वाड्रेंट हो गया, ठीक है, और ये अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट हो गया। तो spleen जो है वो सामान्यतया अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट के अंदर पाया जाता है, यानी कहने का मतलब है उदर गुहा में ऊपर की ओर बाईं तरफ पाया जाता है, आमाशय के ठीक पीछे स्थित होता है, ठीक है। पीछे वाले क्लास के अंदर हमने देखा है कि जो अग्नाशय है उस अग्नाशय की जो टेल होती है, अग्नाशय की अगर हम बात करें तो जैसे मान लो ये अग्नाशय है, इस अग्नाशय के अंदर जैसे यहां ये जो अग्नाशय की टेल होती है, इस टेल के पास में ये पाया जाता है spleen, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि जो spleen होता है वो सामान्यतया हमारे उदर गुहा में बाईं तरफ पाया जाता है। ये spleen की स्थिति हो गई, ठीक है। इसके अलावा ध्यान देंगे spleen जो है इसका साइज जो है वो एक क्लीन फिस्ट के समान होता है, एक बंद मुट्ठी के समान होता है, ठीक है। क्लीन फिस्ट जो है, बंद मुट्ठी जो है, इसका आकार कैसा होता है या कितना होता है, उसके जितना आकार जो है spleen का होता है। spleen जो है इसके अंदर सामान्य वेट जो है, सामान्य भार जो है इसका वो होता है लगभग 150 से 200 ग्राम, ठीक है। इसके अलावा कलर में होता है पर्पल कलर का, डार्क पर्पल कलर का होता है spleen. Spleen जो है इस ये एक lymphoid organ है और इसके जो कार्य हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। कार्यों को समझने से पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं spleen जो है उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, उसकी संरचना कैसी होती है, कौन-कौन से घटक उसकी संरचना में पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसकी स्थिति हो गई उदर गुहा में, उदर गुहा में ऊपर की ओर, ऊपर की तरफ बाईं ओर, ठीक है, ऊपर की तरफ बाईं ओर, ये जो है इसकी स्थिति हो गई। इसके अलावा इसकी संरचना से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें जो हमें ध्यान रखनी है। सबसे पहली बात, इसका जो आकार, पहली बात इसका आकार, इसका जो शेप होता है वो होता है बंद मुट्ठी के समान, बंद मुट्ठी के समान। इसके अलावा ध्यान देंगे इसका जो रंग होता है वो होता है सामान्यतया डार्क पर्पल, गहरा पर्पल कलर होता है, पर्पल रंग का होता है। इसके अलावा ध्यान देंगे जो spleen होता है, इस spleen के ऊपर एक कवरिंग पाई जाती है, एक आवरण पाया जाता है जो बाह्य आघातों से इसकी सुरक्षा करता है। तो इसका जो आवरण होता है वो कहलाता है पेरिटोनियम। spleen का आवरण पेरिटोनियम, ये spleen का आवरण हो गया। इसके अलावा ध्यान देंगे spleen जो है इसका जो पेरिटोनियम होता है, इस पेरिटोनियम के अंदर वाला जो भाग होता है उसको कहा जाता है कैप्सूल। देखिए जैसे ये मान लो spleen है, ठीक है, ये ये हो गया spleen. इस spleen के चारों ओर जो है इस प्रकार से कवरिंग पाई जाती है, ये कवरिंग हो गई। इस कवरिंग को तो हम कहते हैं पेरिटोनियम, पेरिटोनियम। ज्यादा लंबी चौड़ी नहीं है इसकी स्ट्रक्चर, सामान्य सी कुछ बातें हैं, ठीक है। ये इसका पेरिटोनियम हो गया। spleen का जो पेरिटोनियम, इसका जो आवरण है, इस आवरण के अंदर जो है सघन संयोजी ऊतक जो है वो भरे होते हैं, या सघन संयोजी ऊतकों का, सघन संयोजी ऊतकों की संरचना पाई जाती है। उन सघन संयोजी ऊतकों की संरचना, ये जो संरचना है ये, इसको हम कहते हैं spleen का कैप्सूल या संपुट बोल सकते हो आप, संपुट, कैप्सूल, ठीक है। इसके अलावा ध्यान देंगे spleen जो है इसका जो सेंट्रल पार्ट होता है, ये वाला पार्ट, ये ये जो बीच वाला पार्ट होता है, इस बीच वाले पार्ट को हम कहते हैं हाइलम, ठीक है। हाइलम वो स्थान होता है जहां से spleen के अंदर ब्लड वेजल्स इंटर होती है, रक्तवाहिकाएं प्रविष्ट होती है। spleen के अंदर रक्तवाहिकाएं जो है, जैसे ये एक रक्तवाहिका हो गई, ये दूसरी रक्तवाहिका है, इस प्रकार से इसके अंदर रक्तवाहिकाएं एंटर होती है, ठीक है। ये जो रक्तवाहिका ऊपर वाली है इसको हम बोलते हैं प्लीहा धमनी, स्प्लीनिक आर्टरी, प्लीहा धमनी, ठीक है। और नीचे वाली जो है ये होती है प्लीहा सीरा, ठीक है। इसके अलावा ध्यान देंगे spleen का ये जो कैप्सूल होता है, ये कैप्सूल, ये कैप्सूल जो है वो आगे सामान्यतया इस प्रकार की कुछ जालीदार संरचनाओं के कारण से, कुछ रेशेदार संरचनाओं के कारण से जो है सामान्यतया अलग-अलग क्षेत्रों में बंटा होता है। और ये जो अलग-अलग क्षेत्र होते हैं spleen के, इनको हम कहते हैं ट्रेबिकुली, ट्रेबेकुली, ट्रेबेकुली, ठीक है। ये spleen के कुछ क्षेत्र होते हैं। इन क्षेत्रों के अंदर ध्यान देंगे कुछ उत्तक पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों के अंदर इस प्रकार से कुछ उत्तक जो हैं वो भरे होते हैं। उन उत्तकों को हम कहते हैं सामान्यतया लिम्फोसाइट या लसिका उत्तक कहते हैं, लिम्फोइड टिश्यूज, लिम्फोइड टिश्यूज लसिका उत्तक कहते हैं। ये लिम्फोइड टिश्यूज जो है वो दो प्रकार के होते हैं, जिनमें एक तो होता है व्हाइट पल्प, व्हाइट पल्प और एक होता है रेड पल्प। ये दो प्रकार के उत्तक जो है, लसिका उत्तक जो है वो इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। ये जो व्हाइट पल्प होता है, इस व्हाइट पल्प के अंदर सामान्यतया लिम्फोसाइट्स पाई जाती है। लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स जिनको हम लसिका कोशिकाएं कहते हैं, जो हमारे शरीर के अंदर बाह्य रोगाणुओं से सुरक्षा करती है शरीर की, उनको हम कहते हैं सामान्यतया लिम्फोसाइट। जब भी कोई एक्सटर्नल एंटीजन हमारे शरीर के अंदर आता है तो ये स्टिमुलेट हो जाती है, उत्तेजित हो जाती है और उस एंटीजन पर क्रिया करके उसको नष्ट करती है, ठीक है। तो ये होती है लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स जो है वो spleen के किस पार्ट में पाई जाती है? व्हाइट पल्प में। और ये जो रेड पल्प है, इस रेड पल्प के अंदर पाई जाती है जनरली मैक्रोफेज, मैक्रोफेज, मैक्रोफेज बोल दो या जिनको मोनोसाइट्स भी कह सकते हैं। मैक्रोफेज या मोनोसाइट्स जो होती है वो सामान्यतया spleen के जो रेड पल्प होता है spleen का उसके अंदर पाई जाती है। ये हो गई spleen की स्ट्रक्चर, spleen की संरचना। इसके अलावा ध्यान देंगे spleen जो है वो एक हाईली वेस्कुलर ऑर्गन है, यानी कहने का मतलब है इसके अंदर रक्त केशिकाओं का जाल बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। इसमें ब्लड जो है वो बहुत ज्यादा मात्रा में प्रवाहित होता है और ये ब्लड जो है उसको स्टोर भी करके रखता है, ठीक है। ब्लड जो है उसको स्टोर रख के करके रखने से फायदा ये होता है कि जब भी हमारा शरीर जो है वो सामान्यतया किसी आकस्मिक परिस्थिति का सामना करना करता है तो उस आकस्मिक परिस्थिति का सामना करने के लिए हमारे शरीर को एनर्जी की आवश्यकता होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। जैसे मान लो कोई भी स्ट्रेस की कंडीशन आ गई या जैसे मान लो कोई ऐसी डर की कंडीशन आ गई, ठीक है, तो उस दौरान हमारा शरीर जो है उसके सामने दो स्थिति होती है, या तो फाइट करें या वहां से फ्लाई अवे हो जाए, यानी वहां से भाग जाएं, ठीक है। तो उस दौरान हमारे शरीर की इन परिस्थितियों में लाने के लिए या हमारे शरीर की उस कंडीशन से सामना करने के लिए जो है ये spleen क्या करता है, अपने अंदर स्टोर्ड ब्लड जो होता है उसको हमारा जो ब्लड है उसके अंदर डाल देता है और वो जो स्टोर्ड ब्लड है, वो जो संग्रहित रक्त होता है, वो संग्रहित रक्त सामान्यतः हमारे शरीर के रक्त के साथ बह करके और हमारे शरीर को एक्स्ट्रा एनर्जी, अतिरिक्त ऊर्जा जो है वो प्रदान करता है, जिसके कारण से हम उस परिस्थिति का सामना कर पाते हैं और स्टोर करके रखता है ब्लड को, इसी वजह से इसको शरीर का ब्लड बैंक भी कहा जाता है, ठीक है। रिजर्वियर के रूप में काम करता है, ब्लड संरक्षक के रूप में कार्य करता है, इसलिए इसको सामान्यतः हमारे शरीर का ब्लड बैंक कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना, शरीर का ब्लड बैंक किसको कहा जाता है? शरीर का ब्लड बैंक कहा जाता है spleen को।
शरीर का blood bank. Blood bank emergency में ब्लड प्रोवाइड करवाता है। वैसे हमारा spleen जो है वो भी ब्लड स्टोर करके रखता है। जनरली जितना ब्लड हमारे शरीर में है उसमें से लगभग 240 ml blood जो है ये स्टोर करके रखता है। जो लोअर एनिमल होते हैं, ठीक है, जो जैसे स्तनधारियों के अंदर भी लोअर एनिमल है, जैसे कुत्ता है, ऊंट है, इनके अंदर spleen जो है उसका जो टोटल ब्लड जो है उसका 30% ब्लड जो है वो spleen के अंदर स्टोर होता है, ठीक है। कुत्ता जो है वो सामान्यतः उसके सामने जब किसी अपने एनिमी का, किसी दुश्मन का सामना करता है तो उस दौरान उसके सामने या तो वो उससे लड़ता है या फिर भाग जाता है। तो उस दौरान लड़ने या भागने की क्षमता प्रदान करने के लिए जो ब्लड प्रवाहित होता है वो spleen से ही होता है, ठीक है। Spleen जो है वो आकस्मिक परिस्थिति में कॉन्ट्रैक्ट होगा, संकुचित होगा, जिसकी वजह से इसके अंदर स्टोर ब्लड जो है वो प्रवाहित होगा और हमारे शरीर को एक्स्ट्रा एनर्जी या जंतुओं के शरीर को एक्स्ट्रा एनर्जी जो है वो प्रदान करता है। ध्यान देना, सभी जंतुओं के अंदर spleen नहीं पाया जाता है। जो जंतु वर्टिब्रेट हैं, कशेरुकी प्राणी हैं, उन्हीं के अंदर spleen पाया जाता है। नॉन वर्टिब्रेट्स के अंदर अकशेरुकी, अकशेरुकी का मतलब जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, उनके अंदर spleen नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गई spleen की संरचना से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है spleen के कार्य, ठीक है। नेक्स्ट है spleen के कार्य, प्लीहा के कार्य, प्लीहा के कार्य, फंक्शंस ऑफ spleen, ठीक है। प्लीहा का क्या क्या, प्लीहा जो है इसके क्या क्या काम होते हैं, इनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो प्लीहा जो है इस, ये एक lymphoid organ है, एक लसिका अंग है। तो इसका lymphoid organ होने के कारण से एक महत्वपूर्ण कार्य हमारे शरीर के अंदर प्रतिरक्षा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी immunity पावर बढ़ाने में भी हमारे शरीर की मदद करता है। जब भी कोई रोगाणु हमारे शरीर से, शरीर के अंदर प्रविष्ट होता है, शरीर के अंदर एंटर होता है, तो हमारा शरीर जो है उसके अंदर ऐसा सिस्टम पाया जाता है, ऐसा तंत्र पाया जाता है, ऐसी व्यवस्था होती है जिसके कारण से वो रोगाणु जो है उसको मार करके भगाया दिया जाता है, उसको निष्क्रिय कर दिया जाता है। तो शरीर की ऐसी प्रणाली, ऐसी व्यवस्था जो है उसको कहते हैं प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून, इम्यून सिस्टम, ठीक है। तो वो जो इम्यून सिस्टम है उसके अंदर हेल्पफुल होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इम्यून सिस्टम जो है उसकी मजबूती के लिए हेल्पफुल होता है, क्योंकि इसके अंदर सामान्यतया लिम्फोसाइट्स पाई जाती हैं, ठीक है। तो एक तो ध्यान रखना, पहली बात प्रतिरक्षा में सहायक, प्रतिरक्षा में सहायक, हेल्पफुल इन immunity, ठीक है, प्रतिरक्षा में सहायक होता है। इस, इसके अलावा इसका दूसरा महत्वपूर्ण कार्य है भ्रूणावस्था में रक्त का निर्माण करना। जो फीटस होता है, भ्रूण होता है, उसके अंदर ब्लड फॉर्मेशन सामान्यतया प्लीहा के अंदर होता है, spleen के अंदर होता है। तो ध्यान रखना, भ्रूण में या भ्रूणावस्था में haemopoiesis. Haemopoiesis का मतलब है फॉर्मेशन ऑफ ब्लड, रक्त का निर्माण। हीमोपोइसिस, हीमोपोइसिस का मतलब है रक्त का निर्माण। तो भ्रूणावस्था में रक्त का निर्माण जो है वो सामान्यतः किसमें होगा? प्लीहा में। इसके अलावा ध्यान देंगे, इसका तीसरा जो महत्वपूर्ण कार्य है वो है आरबीसी जो होती है वो सामान्यतः जो आरबीसी है हमारे शरीर के अंदर पाई जाने वाली रक्त कणिका जो सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है वो आरबीसी होती है। उनका लाइफ स्पैन, उनका जीवन काल होता है 120 दिन। तो 120 दिन के पश्चात उन आरबीसी को नष्ट करता है प्लीहा। तो आरबीसी को नष्ट करना, आरबीसी को नष्ट करना, आरबीसी का, आरबीसी का अपघटन लिख सकते हैं हम, अपघटन करना, ये इसका मुख्य कार्य है। आरबीसी का अपघटन जो है वो कहलाता है हीमोलाइसिस, हीमोलाइसिस, ठीक है। लाइसिस का मतलब होता है टूटना। तो आरबीसी का अपघटन जो है वो भी कहां होता है? प्लीहा में। आरबीसी का अपघटन होने के कारण से आरबीसी के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है वो दो पार्ट में टूट जाता है, हीम और ग्लोबिन। तो जो हीम होता है उसके अंदर सामान्यतया आयरन पाया जाता है, तो इसी वजह से प्लीहा जो है इसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में आयरन होता है, इस वजह से इसको आयरन का संग्रहालय भी कहते हैं। आयरन को स्टोर करता है, आयरन स्टोर करता है, स्टोर करता है, ठीक है, तथा इसे पुनः बोन मेरो में स्थापित करता है, बोन मेरो में स्थापित करता है। आयरन जो है इसको स्टोर करेगा और वो जो आयरन है उस आयरन को वापस से अस्थि मज्जा के अंदर जो है ये ट्रांसफर कर देता है, जिसकी वजह से अस्थि मज्जा जो है वो उस आयरन की सहायता से फिर हीमोग्लोबिन जो है उसका फॉर्मेशन कर लेती है, ठीक है, जो हीमोग्लोबिन हमारे आरबीसी के अंदर पाया जाता है। इसके अलावा ध्यान देना, इसका एक और मुख्य कार्य है, प्लीहा जो होता है ये सामान्यतया हमारे शरीर के अंदर ब्लड को फिल्टर करता है, रक्त जो है उसको छानने का कार्य भी करता है। तो ब्लड को फिल्टर करना, ब्लड को फिल्टर करना, ये भी इसका एक मुख्य कार्य है, ठीक है। तो ये कुछ प्लीहा के मुख्य कार्य हैं, ठीक है। प्रतिरक्षा में सहायक होता है, इसके अलावा भ्रूणावस्था में जो है रक्त का सामान्यतया निर्माण करता है, इसके अलावा आरबीसी को नष्ट करता है, ये कुछ जो है इसके मुख्य कार्य हैं। इसके बाद ध्यान देना, एक वर्ड आता है आपके सामने। अच्छा, एक चीज और, अभी मैंने जैसे आपको बताया था कि जो ब्लड है उसको स्टोर करता है, ब्लड को स्टोर करता है, ठीक है। वैसे पीछे बात हो चुकी है कि इससे शरीर का ब्लड बैंक कहते हैं, ठीक है, क्यों स्टोर करता है इसके बारे में विस्तृत चर्चा हुई है। तो ब्लड को स्टोर करता है, चलो यहां लिख देते हैं, ये ब्लड को स्टोर करता है, ठीक है। एक वर्ड आता है आपके सामने स्प्लीनोमिगेली, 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 मिगेली वर्ड के पीछे चर्चा हो चुकी है, जैसे हिपेटोमिगेली यानी लीवर का बढ़ना। spleen आ गया, spleen का मतलब प्लीहा, और मिगेली, मिगेली का मतलब होता है इंक्रीजिंग, साइज में बढ़ना। तो स्प्लीनोमिगेली का मतलब होता है तिल्ली का बढ़ना, प्लीहा का बढ़ना, तिल्ली का साइज में बढ़ना जो है ये कहलाता है स्प्लीनोमिगेली। अब ये कंडीशन क्यों होती है? जब हमारे जैसे हमारा शरीर जो है वो मलेरिया से इन्फेक्टेड हो गया, ठीक है, या हमारे शरीर के अंदर कोई बाह्य रोगाणु जो है उसने आरबीसी को, जो बाहर से कोई रोगाणु आया हमारे शरीर के अंदर उसने आरबीसी को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो spleen है उसके ऊपर लोड बढ़ जाता है, ठीक है। spleen जो है वो डेड आरबीसी जो होती है उनको डिस्ट्रॉय करेगा, तो इस वजह से इसके ऊपर लोड बढ़, बढ़ जाएगा, इसके ऊपर जो है इसका काम बढ़ जाएगा। जब इसका काम बढ़ जाएगा तो ये शेप में बढ़ जाता है, उस स्थिति को कहते हैं स्प्लीनोमिगेली। जब spleen साइज में बढ़ जाता है तो सामान्यतया हमारे जो एब्डोमिनल कैविटी, हमारा जो उदर गुहा है, पेट के बाईं तरफ ऊपर की ओर जो है दर्द होने लगता है, और ये दर्द जो है वो बहुत तेज होता है, ठीक है। फिर अल्ट्रासाउंड के जरिए जो है इसका पता लगाया जाता है, ठीक है, कि spleen जो है वो सामान्यतया बढ़ रहा है। फिर इसको जो है दवाइयों की सहायता से जो है इसका इलाज किया जाता है, और अगर इलाज संभव नहीं होता तो फिर इसको हटा दिया जाता है। अगर spleen नहीं है हमारे शरीर में तो उसके बिना भी व्यक्ति जो है वो जीवित रह सकता है। spleen को सर्जिकली हटाना यह कहलाता है स्प्लीनेक्टोमी, स्प्लीनेक्टोमी, स्प्लेनेक्टोमी। इसका मतलब है spleen को सर्जिकली हटाना, ठीक है, सर्जिकली रिमूव करना बॉडी से, यह कहलाता है सामान्यतः स्प्लीनो, स्प्लीनो, स्प्लीनेक्टोमी। स्प्लीनेक्टोमी का मतलब है spleen को सर्जिकली हटाना, ये हो गया स्प्लीनेक्टोमी। इसके अलावा ध्यान देंगे जब भी कई बार spleen जो है, अच्छा एक चीज और ध्यान रखनी है, spleen जो है इसको जैसे अगर हम हाथ लगाएं, हमारे उदर गुहा के अगर हम हाथ लगाएं तो सामान्यतः हमें पता नहीं चलेगा spleen जो है वो कहाँ है। spleen जो है वो सामान्यतः हमारी जो पसलियां होती है, ग्यारहवीं और बारहवीं पसली जो होती है उससे कवर्ड रहता है, उससे सुरक्षित रहता है। बाईं तरफ वाली ग्यारहवीं और बारहवीं पसली होती है उससे सुरक्षित रहता है, उसके ऊपर रिब केज पाया जाता है spleen के ऊपर, ठीक है, जिसकी वजह से अच्छे तरीके से सुरक्षित रहता है। लेकिन जब ये साइज में बढ़ने लग जाता है तो डॉक्टर जो है इसको हाथ लगा करके ऐसे पता लगा लेते हैं कि हाँ spleen जो है उसका साइज बढ़ रहा है, ठीक है। इसके अलावा ध्यान देना, यानी जब इसका साइज बढ़, बढ़ने लग जाता है तो इसको हाथ लगा करके भी महसूस किया जा सकता है। बाकी हाथ लगाने पर बहुत तेज दर्द हो रहा है तो उस कंडीशन को हम समझ सकते हैं कि स्प्लीनोमेगली यानी तिल्ली साइज में बढ़ रही है। इसके अलावा ध्यान देना, पूरी मतलब जितने भी व्यक्ति हैं उनके अंदर से लगभग 10% व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनके अंदर एक से ज़्यादा spleen पाए जाते हैं, जिसको हम कहते हैं एक्सेसरी spleen, ठीक है, यानी spleen का एक से ज़्यादा होना। जब spleen एक से ज़्यादा है तो क्या होगा, तो उस कंडीशन में जो है नॉर्मल कंडीशन होती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है, ठीक है। सवाल ये है क्या दोनों spleen काम करेंगे? हाँ, उस स्थिति में दोनों spleen ही काम करेंगे, ठीक है। तो ये हो गई spleen के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां, spleen के कार्य क्या-क्या है, spleen कहाँ पाया जाता है, इसकी संरचना कैसी होती है, ठीक है। अब आगे की क्लास में हम बायोलॉजी के किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।